nios में जनवरी 2023 में अपना ऑन डिमांड एग्ज़ाम दिया था। आप लोग का रिज़ल्ट आ चुका है और कल मैंने कम्युनिटी पोस्ट के थ्रू आप लोग को इन्फॉर्म भी कर दिया था। देखो, अगर आपने रिज़ल्ट को चेक नहीं किया है तो चेक कर लेना, लिंक आपको Video के डिस्क्रिप्शन में दे रखा हूँ। अब देखो, जो बच्चे पास हो गए हैं, जिनको रिज़ल्ट में पास मिल गया है, बहुत अच्छी बात है। आप लोग अपनी आगे की तैयारी करो जो आपको करना है। अब जो स्टूडेंट्स रह गए हैं ना, जैसे कि एक सब्जेक्ट में या दो सब्जेक्ट में, जिनको syc Syct मिल गया है या एस वाई सी मिल गया है या ए बी मिल गया है, इस तरीके की कोई प्रॉब्लम उनके साथ है तो उनके पास अभी ऑप्शन क्या है, वो कैसे अपने syc Syct को हंसा हटा सकते हैं, या एस वाई सी मिला हुआ है तो कैसे हटा सकते हैं, या ए बी अगर आपके रिज़ल्ट में लगा हुआ है तो उसे आप कैसे हटा सकते हो, ये चीज़ यहाँ पे समझ लेते हैं, ठीक है। कहने का मतलब है कि जो स्टूडेंट्स पास नहीं हो पाए हैं ना, उनके पास अब क्या ऑप्शन है nios में उसे क्वालिफाई करने के लिए, तो ये चीज़ समझ लेते हैं। तो देखो, सबसे पहला ऑप्शन आपके पास है, जो अभी अक्टूबर में एग्ज़ाम आने वाला है ना, इसमें आप लोग अपना एग्ज़ामिनेशन फ़ीस दे के अपना एग्ज़ाम दे सकते हो, ठीक है। पहला ऑप्शन आपके पास ये है, ठीक है। तो अगर आपको देखो एक सब्जेक्ट में syc Syct मिला है या एस वाई सी मिला है, कोई भी प्रॉब्लम आया है, तो उसका सिर्फ आप ये जो अभी अक्टूबर में एग्ज़ाम होने वाले हैं, ठीक है, उसका एग्ज़ामिनेशन फॉर्म जब खुलेगा मैं इन्फॉर्म करूँगा, उसमें अपना एग्ज़ामिनेशन फ़ीस को पे करके आप लोग एग्ज़ाम दे सकते हो और अपने उस सब्जेक्ट को क्लियर कर सकते हो, ठीक है। दूसरा ऑप्शन आपके पास है देखो ऑन डिमांड एग्ज़ाम का। ऑन डिमांड एग्ज़ाम भी nios आप लोग के लिए ही चलाती है, तो ऑन डिमांड एग्ज़ाम में भी आप लोग जो भी सब्जेक्ट में आप फेल हुए हो उस सब्जेक्ट का एग्ज़ाम दे सकते हो फ़ीस पे करके, ठीक है। एक मेथड यहाँ पे और बचता है देखो रिवैल्यूएशन और रीचेकिंग का, ठीक है। इसके बारे में थोड़ा सा आपको बता देता हूँ। देखो रिवैल्यूएशन और रीचेकिंग का जो है ना, अभी आपको ऑप्शन मिल जाएगा कुछ दिनों में। देखो यहाँ पे मिल गया है रिवैल्यूएशन का रिजल्ट, ये देखोगे apply for recheck and re evaluation, इस पर आप क्लिक करोगे ना तो आप रीवैल्यूएशन और रीचेकिंग के लिए अप्लाई कर पाओगे। हालांकि अभी ये लिंक एक्टिव नहीं हुआ है, result declare होने के पंद्रह दिन बाद ये लिंक एक्टिव होता है। तो इसके बारे में मैं थोड़ा सा आपको समझा देता हूँ। देखो रिवैल्यूएशन और रीचेकिंग क्या होता है। मान लो कि देखो अगर आपने आंसर अच्छे लिखे थे लेकिन उसके हिसाब से अगर आपको नंबर नहीं मिला तो उस केस में आप रीचेकिंग के लिए अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। तीन चार नंबर कम है तो अप्लाई कर सकते हो, अदरवाइज़ देखो आप पब्लिक एग्ज़ाम के साथ या ऑन डिमांड एग्ज़ाम के साथ जा सकते हो, ठीक है। तो मिलते हैं अगले Video में।